नागपुर के शारदा चौक पर एक घटना सामने आई है जहां सुबह की सैर पर निकले भारदवाज को 30 रफ़तार कार ने को चल दिया फूने के घटना के बाद एक ऐसी ही ही टेंडरन की घटना सामने आ रही है अपने दोस्त के साथ एक महिला याद्रा कर रही थी एक 30 रफ़तार कार ने उसे टक्र मार दी और उचल कर वगंभी रूप से खायल हो गई जबकि दूसरे मामले के बात करें तो नागपुर के रगुची नगर की है जहां सेसी टीवी में आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि 31 रफ़तार बाइक सवार ने दो युफ्तियों को टक्र मार दी और वहां से रफू चक्र हो गया इस मामले में पुलीस ने आरोपी को हिरास्त में लिया है और कार जबत कर नोटिस दे कर छोड़ दिया प्रारमभिक जाज में पता चला है कि सुबे सैर के लिए जा रहे ही एक महिला को पीछे से कार ने टक्र मार दी सेसी टीवी के जाज के बाद आरोपी को हिरास्त में लिया गया और कार जबत कर ली गई आगे की जाज चारी है पड़ताल ने करता है काई फिरे दीचे तया बप्ति अबजेक्शेनास थील निच्ची दज तया बप्ति सुदा हमें चांच तपाद चाला है पुर्णापने तया रोपी परेंद पोचला है गाड़ी पना मी त्या अनुशंगाने जबत केलीली आहे आनि त्या आरो पिला काला आपन नोटिस देऊं शोडने दालेला अनुशंगाने आप जालेला प्रात में गुरुष्टाथी सुनेते तरही सुधा आमी विविदे अंगल मदुन तेजा तापस करता है कैमरा परसन विशाल बंबटवार के साथ रुपा पंडित की रिपोर्ट क्या आप भी दिन भर की ठकान से है परिशान तो अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं क्योंकि एपलान आपके लिए लाया है दर्द और स्ट्रेस को दूर करने का रामबान इलाज तो क्यों ना आज ही घर बैठे मसाज का आनद उठाया जाए शरीर के मांसिक शान्ती का राज है अब आपके हाथ अडवांस मसाज शेयर अपलान अपने परिवार के स्वास्त के लिए आज ही ओडर करें कॉन्टाक करें 70586-22800 फ्री डेमो के लिए आज ही विजिट करें अड्रेस 34 Venkatesh Complex, Nandarman, Naapur